आप सभी का स्वागत हैं मेरे व्लॉग में तो कैसे हैं आप लोग इस डे टू ऑफ इंग्थार इस समय हम आ गये हैं एंशिन टाउन में जो की काफी खुल्सुरत है चलिए आपको दिखाते हैं इस जगह को हम सांग्चीन एंशिन टाउन के नाम से भी जानते हैं इस जगह का हजारों साल का इतिहास है इस जगह में काफी चर्चेज थाउस टेंपल स्कूल्स पुरानी चैनीज मेडिसिन्स की फार्मेसी सब पाई जाती है जैसे जैसे आप अंदर जाएंगे आपको ये ल काफी ग्लो करते हैं और इस जगह को खुब सूरत बना देंगे जिस तरीके से इस कल्चर को संभाल के रखा है वो काफी सराज नहीं है जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे आपको दूर वो एक सितार की जैसे आकरेती दिख रही है है नकवज़ खास तो धीरे धीरे हम आगे की तरफ बढ़ेंगे तो हमें ये 270 साल पुराना पेड़ दिख जाता है और इसमें जो लाल रिबन्स हैं ये लाल रिबन्स एक तरफ से इंडियन कल्चर की तरफ डिनोट करती हैं विशेज मांगने का तरीका काफी सिमिलेरिटीज हैं इंडियन और के बारे में नहीं प्रभु श्री राम के बारे में बताया और उनसे बताया कि हम प्रे करते हैं जैसे जैसे हम आगे बढ़ने लगे तो आपको छोटा सा मुद्र दिख रहा होगा सडकों पर शायद यहां बारिश होई है और थोड़ा सा आगे बढ़ती हमें अलादीन का चिराग यहां पर दिख गया हमने सोचा हम बेगिस के कुछ विश्ज मांगी लें पर यहां सायद य यहां पर काफी चीनी मिटी यानि पोशलेन और सेरेमिक्स की टी पॉड्स चोटे चोटे आर्टिस्टिक चीजें दिख रही होंगे आपको यहां पर इनकी काफी डिमांड है थोड़ा आगे बढ़ते हैं आपको सिमिलाइटी दिखाते हैं यहां पर शिर जी के रुपद्र की प्राइस काफी कॉसली है थोड़ा और आगे बढ़ते हैं यह रेखिए यहां पर फ्रेग्नेंस वाले केंडल्स भी मिलते हैं दिरे दिरे चलते चलते हम थोड़ा सा थक सा गये थे पर यहां पर खुबसूरती को देखते हुए हम फिर से ठीक हो गये है रिफ्रेश अब चलना पड़ेगा आगे और आगे चलते ही हमें यहां पर लोग ताश खेलते हुए दिख जाते हैं जिन्होंने अपने बच्चों को दाओं पर लगा रखा था चलिए और आगे चलते हैं मैं फ्रेंड टोल्ड मी कि यह एक टेंपल है तो आपको चैनीज टेंपल दिखाते हैं तो धीरे धीरे हम आगे बढ़ते हुए मंदिर की तरफ और यहां पर लोग हमें पूजा पाठ करते हुए दिखते हैं चैना एक एथिस्ट कंट्री है यहां पर फ्रीली रिलिजन फॉलो करना मना है पर फिर भी लोग अपने कल्चरल को फॉलो करते हैं यहां पर काफी जैन, क्रिश्यन, मुस्लिम पाए जाते हैं जो कि फ्रीली तो नहीं पर अपने कल्चर को फॉलो करते हैं यहां पर थोड़ा थोड़ा अंधेरा था, तो वो आगे बढ़ते ही आपको clear view दिखेगा, यह ताउस टेम्पल के gods का, जै हो, फिर हम वहां से बाहर निकल के दूसरी तरफ चलते हैं, आपको थोड़ा सा आगे जाते ही, यहां पर face scan दिखेगा, यहां के हर जगाओं पर face scan और ticket number scan करने का machine रखी रहती, पर हमने कोना पकड़ा और वहां से निकल पड़े, फिर मैं यहां पर struggle करते हुए हान्फू पहनने के लिए, क्योंकि मुझे इसके end समझ नहीं आ रहे थे कहां से हाथ डालना है, क्योंकि यह काफी lose था, काफी struggle के बाद आखें मैंने उसे पहन लिया, ऐसा कुछ नहीं जो एक इंडियन नहीं कर सकता, आखें मैंने लिए, बाहर इनका नाम हमने पढ़ाता है, यह है God of Wealth, यानि धनराशी के भगवान, और आपको यहां पर चोटी चोटी येलो के आखेंटियां दिख रही है, यह है चोटे चोटे गॉड के आइडल्स, जो की glow कर रहे है, डेकुरेशन के लिए काफी सुन्दर लग रहा है, तो फिर हम पहुंच रहे हैं कि दूसरी स्पार्ट की तरफ और मेरा फैबरेट स्पार्ट यानि बैम्बू ट्राफ्टिंग, मैं काफी एक्साइटेट था, और यहां के नजारे कुछ अलग ही अद्बुत थे, यह देख तो उसमें आगे हो, इस बैम्बू राफ्ट में चेर्स लगी हुई थी ताकि आप बैठ सकें और साथ में लाइफ जैकेट्स दिये गए थे, ताकि आप डूब हैं तो बचा लिया जाए, इस खास व्यू के साथ डक्स आपको दिख जाएंगी उदर, यह इंक्सी प्रोवि मेरा फर्स टाइम था, तो मुझे तो काफी मजा आ रहा था, और व्यूज भी काफी खास हैं, वैसे आप अगर इसका अलग एक्सपीरियंस लेना चाहते हैं, सिर्फ तो इसकी इंडिविजुल टिकेट्स भी मिलती हैं, और अगर आप जियांक सी प्रोविंस में आते हैं, तो इंग्ठान की पेंबूराफ्ट राइड लेना काफी मस्ट विजट है, और हमारी जो गाइड तेर, यह चाइनीज में हमें यहां के स्ट्रक्चर्स के बारे में बताती हो, चल रहे हैं कि इन स्ट्रक्चर्स में अलग-अलग स्ट्रक्चर्स बने हुएं जैसे वैसे मैंने कोई फोटोग्राफर हायर नहीं किया था, और पीछे जो कपल बैठे हैं, वो मेरे इंडिविजल फोटोग्राफर बन गए थे, वो मेरी पिक्चर्स ले रहे थे, ताकि उनकी एक्स्चेंज में कपल वाली फोटो मैं ले लो, तो मैंने भी उनकी हेल्प करी, ज ऐसी हाई वैल्यू टूरिस्ट प्लेस के नाम बताता हूं मैं, ग्यूलीन, जो की काफी खुबसूरत एंवार्मेंट है वहां पे, और वहां का बैंबूराफ्ट फेमस है, आपको जूम करके दिखा रहा हूं, वो चेरी ब्लॉसम के पेड, वो जो पिंक कलर के पेड दिख हैं, आपको वो चेरी प्लॉसम के हैं, यह व्यू देखिए, इसन्ट इत वर्थ टिकेट, लेट में नो इन दे कमेंट्स, और आप कौन सी चाइना की जगह में देखना पसंद करेंगे, मुझे ज़रूर बताए, बोर्ट राइट की डूरेशन लगबक खतम होने वाली है, पर मैं नहीं जाना चाहता है, तो धीरी धीरे मैं इन कम पल्स को फॉलो करते हुए चलता हूं, क्योंकि इन्होंने मुझे अपनी कार में राइट देने के लिए कहा है, इंधान रेलवे स्टेशन के लिए, जो कि यहां से काफी दूर है, और संसेट होने लगा है, शायद ट और आपको यहां के डिक्रेशन दिखाऊंगा, नाइट की काफी खास है, तो इस प्लेस को इस समय के लिए बाय कहता हूं, और एक और इंट्रेस्टिंग बात आपको बताता हूं, वो दूर आपको एक टावर दिख रहा होगा, चैना में इसे पगोडा कहते हैं, मोस्ली चै करने का, हम समय से काफी पहले आ चुके हैं यहां पर क्योंकि ड्रॉप उन्होंने बहुत जल्दी कर दिया था, तो फिर मिलते हैं आप से किसी दिन और किसी नए व्लोग के साथ, टोंट फारगेट तो लाइक, कमेंशेर और सब्सक्राइब,